नमस्कार दोस्तों, आज इस वीडियो में अपन देखने वाले हैं अभी जो वैकेंसी आई है nhm की संविदा बेस पे उसकी पूरी डिटेल्स। इसमें जो वैकेंसी आई है जो है अपनी स्टाफ नर्स, संविदा PHARMACIST और शहरी हेल्थ वेलनेस सेंटर की जो आई है, इन पदों पर वैकेंसी आई है और इसका जो है नोटिफिकेशन 22/4/2022 को आ गया है। अभी जो है आज 1 तारीख से इसके फॉर्म ऑनलाइन भराए जा रहे हैं, तो अपन देख लेते हैं इसकी पूरी जानकारी। इसमें जो है ये संविदा बेस पे जो भी इसकी वैकेंसी है और जो है ये संविदा स्टाफ नर्स, संविदा PHARMACIST और शहरी हेल्थ एंड वेल सेंटर के रिक्त पदों की नियुक्ति के लिए जो है वैकेंसी इसको जो है आई है। और अपना जो है इसमें यह अनुच्छेद 31 मार्च 2023 तक के लिए होगा। मतलब ये जो कहना चाह रहे हैं संविदा बेस पर है और एक साल के लिए वैकेंसी रहेगी और जिसमें आगामी वर्ष की वार्षिक कार्य योजना को स्वीकृत अनुसार नियुक्त किया जा सकेगा। इसमें जो है कार्य के लिए मतलब जो है अगर आपको इसमें आवश्यकता और इन लोग को पड़ सकती है तो ये जो है वैकेंसीज को आगे बढ़ाया जा सकता है। अपन इसमें पद देख लेते हैं, पद के नाम और कुल अपने जो है पद कितने हैं। इसमें जो है संविदा स्टाफ नर्स की शहरी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर की जो है 611 जो है टोटल इसमें पद हैं और इसका जो है प्रति माह मासिक इसमें जो है 20,000 रुपये प्रति महीना आपको को मिलने वाला है। इसमें जो है योग्यता क्वालिफिकेशन अपन देख लेते हैं। इसमें जो है उच्चतर माध्यमिक शिक्षा उत्तीर्ण, हायर सेकेंडरी ग्यारहवीं व उत्तीर्ण, हायर सेकेंडरी टेंथ ट्वेल्थ जो है आपके पास होना चाहिए और मान्यता प्राप्त शासकीय जो है आप महाविद्यालय से आपके पास G N M B S C nursing course होना चाहिए आप लोग के पास। इसके लिए आपकी ये क्वालिफिकेशन आपके पास होना चाहिए। और उसके बाद फिर मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिलिंग से आपके पास जीवित जो है पंजीयन आपके पास होना चाहिए। चलिए आयु सीमा की अपन बात कर लेते हैं। इसमें जो है आयु सीमा जो है एज क्राइटेरिया 21 से 40 वर्ष के लिए दिया गया है और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति एवं अन्य पिछड़ा वर्ग जो है इन लोग को आरक्षित इसमें जो है आयु सीमा 5 वर्ष की छूट दी गई है। अब चलिए अपन इसमें, इसमें संविदा PHARMACIST की बात कर लेते हैं। इसमें भी जो है 611 वैकेंसी है जो कि प्रति महीना अपन को मिलने वाला है 15,000 इसकी जो है सैलरी है। और बायोलॉजी, केमिस्ट्री तथा फिजिक्स के साथ आपके पास टेन ट्वेल्थ शिक्षा प्रादीप बारहवीं की कक्षा उत्तीर्ण आपके पास होना चाहिए। इसमें जो ट्वेल्थ में आपके पास बायोलॉजी, केमिस्ट्री तथा फिजिक्स सब्जेक्ट से आप लोग को पास होना चाहिए और मान्यता प्राप्त संस्था से आपके पास जो है PHARMACIST का डिग्री और डिप्लोमा आपको होना चाहिए। इसमें जो है आपके पास मध्य प्रदेश जो है इसमें काउंसलिंग इसके लिए जो है इसका जीवित पंजीयन ये भी आप लोग के पास होना चाहिए, तभी आप लोग जो है इसके फॉर्म फिल कर पाएंगे। इसका जो है एज क्राइटेरिया 21 से 40 वर्ष दिया हुआ है। अपना जो है कास्ट के हिसाब से इसमें जो है जो है एज रिलैक्सेशन अपना जो है आयु सीमा पाँच परसेंट की छूट दी गई है। इसमें आप लोग जो है आवेदन जो है लिमिट इस पोर्टल, ये जो वेबसाइट है इस पे जो है माध्यम से आप लोग जो है लिंक को इसमें जो है आप लोग आवेदन कर सकते हैं। इसकी जो लिंक है मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगा और इसके जो फॉर्म आज एक तारीख से भराए जा रहे हैं। इसमें जो है इसकी जो लास्ट डेट है तीस मई है। आप लोग लेट नहीं होइएगा क्योंकि कई बार फिर इशू हो जाता है, सर्वर डाउन है और वेबसाइट अच्छे से वर्क नहीं करती है, तो आप लोग जो है तीस तारीख से पहले पहले आप लोग इसका फॉर्म जो है फिल कर दिएगा। और इसमें बताया गया है कि ऑफलाइन फॉर्म किसी भी स्थिति में मान्य या स्वीकार नहीं किए जाएंगे। ये जो वैकेंसी है इसके फॉर्म सिर्फ ऑनलाइन जो है भरे जा रहे हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इसमें जो है हर पदे को हिसाब से अपने जो है वैकेंसी दी गई हुई है, कौन सी जनजाति किस जाति के पास अपने कितने इसमें जो है वैकेंसी है। तो जो है स्टाफ नर्स जो है शहरी हेल्थ एंड वेलनेस सेंटर में इसमें जो है कुल पद है छः सौ ग्यारह, जो कि जो है अनारक्षित जो है सत्ताईस परसेंट वन सिक्सटी फाइव दी हुई है अपनी पोस्ट है। और इसमें जो है आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग वालों के लिए जो है दस परसेंट और जो है सिक्सटी वन आपकी पोस्ट है। इसमें जो है अनुसूचित जनजाति के लिए बीस परसेंट आरक्षित और अपना जो है एक सौ बाईस पोस्ट है। अनुसूचित जन अनुसूचित जाति के लिए अपना जो है सोलह परसेंट जो कि है नाइन्टी एट पोस्ट। अन्य पिछड़ा वर्ग के लिए सत्ताईस परसेंट और उसमें वन सिक्सटी फाइव पोस्ट है इसलिए लिए। और जो है संविदा फार्मासिस्ट शहरी हेल्थ वेलनेस सेंटर के लिए जो है इसमें इसकी वे जो वैकेंसी है इसमें भी सेम है छः सौ ग्यारह। इसमें जो है अनारक्षित जो है सत्ताईस परसेंट और ओपन अपना जो है एक सौ ग्यारह। महिलाओं के लिए फिफ्टी फोर है, आर्थिक रूप से कमज़ोर वर्ग के लिए दस परसेंट और ओपन के लिए फोर्टी वन। इसमें महिला के लिए भी बीस परसेंट अपनी जो है बीस जो है वैकेंसी है और अनुसूचित जनजाति को बीस परसेंट, ओपन एटी टू और अपना महिलाओं के लिए चालीस। अब कर लेते हैं अपन बात अनुसूचित जाति के लिए, इनको जो है सोलह परसेंट के लिए जो दिया हुआ है। इसके बाद यहाँ पर जो है ओपन सिक्सटी सिक्स और महिलाओं के लिए थर्टी टू और ये अन्य पिछड़ा वर्ग जो है ओपन जो है एक सौ ग्यारह और महिलाओं के लिए फिफ्टी फोर। इस हिसाब से इन लोग को जो है आरक्षित दिया हुआ है पदों के हिसाब से और अपने इससे कास्ट के हिसाब से यहाँ पर जो है आप पूरी डिटेल देख सकते हैं। अब अपन बात कर लेते हैं जो दिव्यांग है, दिव्यांग व आरक्षित शैक्षिक हॉरिजॉन्टल के आधार पर ज़ीरो पॉइंट सिक्स प्रतिशत का प्रस्ताव तैयार किया जाता है गया है और निरक्षित संजानों के लिए इसमें जो है दिव्यांग लोग हैं उन लोग का भी ख्याल रखा गया है, जिसमें जो है छः प्रतिशत जो है पद है जो उन लोग के लिए निःशक्त संजय के लिए आरक्षित उन लोग को जो क्या है उनको बेनिफिट उन लोग को दिया जाएगा और अपना जो है इन पदों के लिए चयनित होने वाले उन श्रेणी हेतु मान्य किया जाएगा और यहाँ पर श्रेणी बिना वर्ग ओपन नियुक्त में सम्मानित है। इन लोग को जो है बेनिफिट इसमें जो है दिया जाएगा। और अपना जो है कोविड में जिन लोगों ने ड्यूटी की है, इसमें जो है कोविड में जिन लोगों ने अपना जो है अभी जो कोरोना का टाइम था, इन लोगों ने जो अब लोगों ने हेल्थ वर्करों ने जो ड्यूटी की है उन लोग को भी जो है फ़ायदा मिलने वाला है। जिन्होंने न्यूनतम अभी 89 दिव अपना जो है दिवस कार्य किया है, जिन लोगों ने 89 अपना डेज तक वर्किंग किया हुआ है संविदा फार्मेसी एंड संविदा स्टाफ नर्स की भर्ती प्रक्रिया, तो उन लोग को जो है इस इस वैकेंसी में 10% अधिभार अंक उन लोग को मिलेगा। तो ये काफ़ी अच्छी बात है आप लोग के लिए, जिन लोगों ने अपना जो है कोविड में ड्यूटी करी है उन लोग को इसमें जो है इसका बेनिफिट मिलने वाला है। अपन बात कर लेते हैं, निश्चित प्रारूप में किए गए अथवा अपूर्ण आवेदन स्वयमेव निरस्त माने जाएंगे। इसमें निर्धारित रूप से जो भी अथवा आपका जो क्वालिफिकेशन कम है या फिर आप लोग इस तरीके से फॉर्म भरते हैं तो आपका जो है आवेदन निरस्त कर दिए जाएंगे इसमें। और आपके जो है अंतिम तिथि के पश्चात भी जो आप लोग जो इसमें फॉर्म भरते हैं तो भी आप लोग को जो है फॉर्म निरस्त कर दिए जाएंगे। तो आप लोग टाइम से जो है इसके फॉर्म फिल करें, जो कि इसकी लास्ट डेट है 30। अब जो है इसमें मिशन संचालक राष्ट्रीय मिशन आवेदन बिना किसी कारण स्वीकार निरस्त करने का अथवा प्रक्रिया करने का अधिकार होगा, जो कि इन लोग के संचालक है। इसमें ये बता रहे हैं कि अपने जो है किसी भी इनका जो आवेदन है जहां इन लोग को मतलब रॉन्ग लगेगा तो ये इन लोग को इस, इसको निरस्त करने का अधिकार है, इन लोग को जो है इसका अधिकार होगा। आई होप आप लोग को आपको पूरी जानकारी जो है मिल गई होगी और हर एक चीज़ अच्छे से समझ में आई होगी। तो आप लोग जो है चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, वीडियो को शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और आपके जो क्वेश्चन क्वेरीज है आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। तो आप लोग जो है बिल्कुल देर ना करिएगा और इसके फॉर्म जो है जल्दी से जल्दी भर दिएगा। चलिए मिलते हैं अपन अगली वीडियो में।